इस बीच बड़ी खबर सामने आ रही है, Mahesh Joshi का टिकट कटने की संभावना है। टिकट कटने की संभावना से बौखलाए Mahesh Joshi के समर्थक और Mahesh Joshi समर्थकों का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। पीसीसी दफ्तर के चैनल गेट पर ये जो उनके समर्थक है वो चढ़ते नजर आ रहे हैं और अभी हवा महल से किसी का भी टिकट तय नहीं हुआ है, लेकिन समर्थकों ने प्रदर्शन करके चेताया है। और आपको बता दें कि मृत्योदय गांधी और राजेश कर्नल की अगुवाई में ये प्रदर्शन किया जा रहा है। पीसीसी कार्यालय में जोशी के समर्थक घुसे हैं। पीसीसी स्टाफ ने गेट पर ताला लगाया। मंत्री Mahesh Joshi का टिकट कटने की खबर जो है वो यहां पर सामने आ रही है और ऐसे में जो उनके समर्थक है वो अब बौखला गए हैं। प्रदर्शन लगातार किया जा रहा है। ज्यादा जानकारी के साथ सहयोगी शशि मोहन शर्मा हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। शशि, देखिए ये तीन नामों को लेकर लगातार संशय बना हुआ था जिस पर लगातार मंथन भी किया जा रहा था और अब ये जानकारी सामने आ रही कि संभावनाएं हैं Mahesh Joshi के टिकट कटने की, लेकिन दूसरी तरफ अब विरोध जबरदस्त होने लगा है। क्या तस्वीरें वहां पर आप देख पा रहे हैं?
देखिए, Mahesh Joshi के समर्थक यहाँ पर आए हैं, नारेबाजी कर रहे हैं, पीसीसी दफ्तर में घुस गए हैं। ऐसा लग रहा है जैसे तो कांग्रेस पार्टी अब घबरा जाएगी, Mahesh Joshi का टिकट तय कर देगी और उन्हें प्रत्याशी घोषित कर देगी हवा महल से, और उनको चुनाव लड़ने के लिए आमंत्रित करते हुए कहा जाएगा कि आप आइए और चुनाव लड़िए। सिर्फ और सिर्फ हवा महल की सीट आपके लिए सुरक्षित है। समर्थकों में इसी तरह का प्रतिक्रिया दिख रही है, इसी तरह का जोश दिख रहा है। लेकिन सवाल ये है कि क्या टिकट कटने की आशंका है, और टिकट कटने की आशंका है तो ऐसे क्या कारण हुए जिनसे टिकट कटने की आशंका बनती दिख रही है। और Mahesh Joshi दरअसल हवा महल से विधायक हैं और मंत्री हैं गहलोत सरकार में, तो गहलोत सरकार के मंत्री के समर्थक पीसीसी दफ्तर पहुंचे हैं और मित्रोदय गांधी, राजेश कर्नल एडवोकेट हैं, उनकी अगुवाई में ये लोग पहुंचे हैं।
जी।
दरअसल पवन खेड़ा जो एआईसीसी के प्रवक्ता हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का समय चुना गया इस प्रदर्शन के लिए। तो राजनीति में जो टाइमिंग की अहमियत होती है वो आप इस पूरे प्रदर्शन में देख सकते हैं। पवन खेड़ा अंदर आने वाले थे, उनको समर्थकों ने घेर लिया और पवन खेड़ा तक ये बात पहुंची है।
ठीक है।
तो
जी बिल्कुल बिल्कुल। शशि, जैसा कि आप जिक्र कर रहे हैं कि जब पवन खेड़ा यहां पर पहुंचे थे पीसीसी दफ्तर, तभी प्रदर्शन जोरदार किया गया था और ये तस्वीरें भी हम दिखा रहे हैं जी राजस्थान की टीवी स्क्रीन पर। ये आप तस्वीरें देख पा रहे हैं जिस तरीके से जब पीसीसी दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए पवन खेड़ा पहुंचे थे तो इस दौरान बड़ी संख्या में मंत्री Mahesh Joshi के जो समर्थक है वो एकत्रित हुए और जमकर नारेबाजी की गई है। शशि हमारे साथ जुड़े थे। शशि, आपका बहुत